नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल BEYOND में। ये कहानी है तो वास्तविक, लेकिन इसका लेखन किया है aniket Singh Baghel ने और आवाज़ है मेरी यानी कि paritosh singh Baghel की। कहानी उस वक्त की है जब हमारे गांव में बिजली नहीं थी। लोग शाम के सात बजे ही खाना खाकर आराम करने चले जाते थे और इसी के साथ ही सड़कें सूनी हो जाती थी। हमारे गांव में हर सावन में रामायण का पाठ हुआ करता है। ऐसी एक रात सावन के पाठ के बाद लोकेश और राजेंद्र मंदिर में ही बारिश के रुकने का इंतज़ार कर रहे थे। शाम हो चुकी थी और काली घटाओं ने अंधेरा और बढ़ा दिया था। उन दोनों ने करीब एक घंटे तक बारिश के थमने का इंतज़ार किया। जब बारिश बंद हुई तो दोनों घर जाने लगे। लोकेश का घर पास में ही था और उसके पास एक टॉर्च थी। उसने राजेंद्र को टॉर्च दे दी और घर जाने को कहा, पर डर के मारे राजेंद्र ने उसे अपने साथ चलने को कहा। लोकेश उसे घर छोड़ने जाना तो चाहता था, पर उसे एक अजीब चीज़ का आभास हो रहा था। उसने उससे कहा कि मैं तुझे तेरे घर के पास वाले मोड़ के पास छोड़ के ही लौट आऊँगा। राजेंद्र ने भी हामी भरी। लोकेश ने उसके घर से पहले वाली गली के बारे में कहानियां सुनी हुई थी कि वहां किसी चीज़ का साया होता है। शायद इसी वजह से वो वहां पर थोड़ा डरा हुआ था, पर दोस्त को घर छोड़ने के लिए वो उसके साथ चल पड़ा। जैसे ही वो दोनों राजेंद्र के घर के सामने पहुंचे, उसने लोकेश से कहा, वापस ध्यान से जाना और छोटी गली के रास्ते में ना तो जाना ना ही देखना। लोकेश वहां से वापस मुड़ा तो उसे उसके हाथों में अजीब सी जलन हुई। जब उसने अपने हाथ को चेक किया तो उसके हाथों में स्क्रैच के निशान थे। उतने में ही उसे फील हुआ कि कोई चीज़ उसके पैर को नोच रही है। जब उसने अपना पैर झटकाया तो एक साया दौड़कर सामने वाली गली में चले गया। लोकेश ने सोचा कि एक कुत्ता होगा और वो उसके पीछे दौड़ा और उस गली तक चला गया जहां जाने से राजेंद्र ने उसे मना किया था। हाँ, वही छोटी गली। लोकेश को पता था कि मुझे उस गली से नहीं जाना है, पर दो जलती छोटी छोटी आंखों ने उसका ध्यान खींच लिया। जैसे ही लोकेश ने वहां ध्यान से झांका तो उसे दिखा कि उसे वो आंखें घूर रही हैं। लोकेश को अब डर लगने लगा था। लोकेश के हाथ पांव डर के मारे जाम हो गए थे और धीरे धीरे उसे एक एक करके कम से कम चालीस आंखें घूर रही थी।
लोकेश मूर्ति की तरह वहां जम चुका था, पर उसने धीरे से हिम्मत करके टॉर्च उठाई और उन आंखों की तरफ टॉर्च मोड़ा। तब उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसने देखा वहां पर तीन फीट लंबे ग्रे कलर के छोटे छोटे बच्चे जिनके बाल बिखरे हुए थे, दांत धारीदार और आंखें जलती हुई। रोशनी में आते ही वो सारे बच्चे जोर जोर से एक पतली आवाज में चीखने लगे, तीखी आवाज में चीखने लगे। लोकेश का शरीर डर में जम सा गया था, फिर भी वो जैसे तैसे वहां से भागा। उसके बाद से शायद ही वो उस रास्ते से कभी गुजरा हो। सच सच बोलूं, वो गली मेरे घर के पास ही है और रात के समय अगर आप उस सुनसान जगह को देखोगे ना, तो उसमें आपको हलचल पता चल ही जाएगी। और कभी-कभी जब मेरी नींद तीन बजे खुलती है तो आज भी उनके चीखने की आवाज़ स्पष्ट सुनाई देती है। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आपके पास भी कोई ऐसी कहानी है और आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें।